नमस्कार। अभिज्ञान शाकुन्तलम् नाटक का अध्ययन कर रहे थे हम। प्रथम अंक के ग्यारहवें पद्य तक का अध्ययन हम पिछले वीडियो भाग चार में कर चुके थे। आज उससे आगे आरंभ करते हैं। हमने पिछले वीडियो में पढ़ा कि राजा दुष्यंत शिकार खेलते हुए हिरण का पीछा करते करते कण्व ऋषि के आश्रम के पास पहुंच जाते हैं। तब वैखानस आदि कण्व मुनि के शिष्य राजा से आश्रम के हिरण का शिकार करने से मना करते हैं, तो राजा दुष्यंत उनकी बात मानकर धनुष से बाण उतार लेता है। ऋषि कण्व के शिष्य राजा को चक्रवर्ती पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं। अब आगे कण्व का शिष्य वैखानस राजा दुष्यंत से इस प्रकार कहता है। वैखानस वैखानस अर्थात कण्व मुनि का शिष्य राजा से कहता है, राजन समिधा आहरणाय प्रस्थिता वयम। हम लोग समिधा अर्थात हवन की लकड़ियां लेने जा रहे हैं। एष खलु कण्वस्य कुलपतेर अनुमालिनी तीरम आश्रमो दृश्यते। मालिनी नदी के किनारे यह कुलपति कण्व का आश्रम दिखलाई पड़ रहा है। न चेद अन्य कार्यातिपातः, अगर किसी काम में विलंब न हो रहा हो आपको, प्रविश्य प्रवेश करके प्रतिगृह्यताम आतिथेयः सत्कारः, तो चलकर अतिथि सत्कार ग्रहण कीजिए। अपि च और भी। रम्यास्तपोधनानां प्रतिहत विघ्नाः क्रियाः समवलोक्य ज्ञास्यसि कियद्भुजो में रक्षति मोर्विकिणांक इति। इस श्लोक में वैखानस राजा से कहता है कि आप आश्रम चलकर अतिथि सत्कार ग्रहण करें और वहाँ पर आप जब चलेंगे आश्रम में तो वहाँ पर आप देखेंगे कि अति आप वहाँ पर आपके प्रयासों से जो वहाँ पर ऋषि मुनि निर्विघ्न यज्ञानुष्ठान आदि कर रहे हैं उनके आपको दर्शन होंगे। तो उसी के बारे में यहाँ पर इस श्लोक में वैखानस ने बताया है। अर्थ देखते हैं इसका। रम्या अर्थात रमणीक, प्रतिहत विघ्नाः अर्थात जिनके विघ्न आदि दूर कर दिए गए हैं, ऐसे तपोधना नाम अर्थात तपस्वियों की, उत्कृष्ट तपस्वियों की, क्रिया अर्थात यज्ञानुष्ठान आदि क्रियाओं को समवलोक्य अर्थात अच्छी प्रकार से देखकर, हे राजन दुष्यंत, जब आप आश्रम में चलकर अतिथि सत्कार ग्रहण करेंगे तो आप वहां पर देखेंगे कि रम्याः रमणीक एवं प्रतिहत विघ्नाः, जिनके जिन तपस्वियों की यज्ञानुष्ठान आदि जिनके जो विघ्न है वो दूर कर दिए गए हैं, ऐसे तपोधनानाम अर्थात ऐसे तपस्वियों की क्रिया अर्थात यज्ञानुष्ठान आदि क्रियाओं को समवलोक्य अच्छी प्रकार से आप देखकर ज्ञास्यसि अर्थात आप जान लेंगे। क्या जान लेंगे? कियत कितनी भुजः में मेरी भुजा, मेरी भुजा कितनी रक्षत यानी रक्षा करती है। कैसी भुजा? जो मोरवी किणांकः, मोरवी अर्थात मोरवी बोलते हैं प्रत्यंचा को, तो मोरवी किणांक अर्थात प्रत्यंचा के किणांक अर्थात रगड़ से, प्रत्यंचा की के खींचने की रगड़ से चिन्हित है जो भुजा, वह भुजा कियत यानी कितनी रक्षत यानी रक्षा करती है। इस प्रकार आप यह भी जान लेंगे। यहाँ पर भुजः एक वचन का प्रयोग किया गया है, जबकि राजा दो भुजाओं से काम करता है। भुज का कालिदास ने इसलिए एक वचन का प्रयोग किया है ताकि यह प्रकट करना है कि राजा अकेला ही बिना किसी सहायता के सभी विघ्नों को दूर करने और तपस्वियों की रक्षा करने में समर्थ है। इसी प्रकार से यहाँ पर मोरवी अर्थात जो धनुष की डोरी है, प्रत्यंचा है, उसके बारे में बताया गया है। ये जो धनुष की डोरी थी तो प्राचीन काल में मूरवा नामक घास से यह धनुष की डोरी बनाई जाती थी। क्षत्रिय मूरवा की मेखला भी पहनते थे उस समय। यह मूरवा बड़ी दृढ़ और स्थायी होती थी। बार बार धनुष की प्रत्यंचा खींचने पर धनुर्धारी के हाथ पर उसका चिन्ह पड़ जाता था। तो राजा दुष्यंत के हाथ पर मोरवी का चिन्ह था, जो कि उसकी वीरता का द्योतक और उसके प्रताप का सूचक था। उसके बारे में भी यहाँ पर वेखा वेखानस ने राजा को बताया है कि आ, आप की जो भुजा है, भुजाओं भुजा पर जो प्रत्यंचा के खींचने की रगड़ से जो निशान बन गया है, वो भुजा आपकी इन ऋषि मुनियों के यज्ञानुष्ठान आदि को की कितनी रक्षा करती है, यह भी आप वहां पर चल के देखेंगे। इसलिए आप आश्रम में अतिथि सत्कार ग्रहण कीजिए।
इस पद्य में आर्या छंद है जिसका लक्षण है यस्याह प्रथमे पादे द्वादश, जिसके प्रथम चरण में बारह मात्राएं होती है। मात्रास्तथा तृतीय अपि, और तृतीय चरण में भी बारह मात्राएं ही होती है। अष्टादश द्वितीय, द्वितीय चरण में अठारह मात्राएं होती है। चतुर्थ के पंचदश और चतुर्थ चरण में पंद्रह मात्राएं होती है। ये जो आर्या छंद होता है, इस आर्या छंद में मात्राओं की गणना होती है, मात्राओं के अनुसार यह छंद होता है। इस प्रकार जिस छंद में इस प्रकार की व्यवस्था होती है वह आर्या छंद होता है। राजा अपि सन्निहितो अत्र कुलपति, तो क्या कुलपति अर्थात महर्षि कण्व यहाँ आश्रम में है? वेखानसः, वेखानस इदानीम एव दुहितरम शकुंतलाम अतिथि सत्काराय नियुज्य, अभी ही अपनी पुत्री शकुंतला को अतिथि सत्कार के लिए नियुक्त करके देवम अस्याह प्रतिकूलम शमयितुम सोमतीर्थम गतः, इसके प्रतिकूल भाग्य अर्थात खोटे ग्रहों की शांति के लिए सोमतीर्थ गतः, सोमतीर्थ में गए हैं। यह प्रश्न परीक्षाओं में पूछा जाता है, कहाँ पर गए थे उसके प्रतिकूल भाग्य की शांति के लिए? सोमतीर्थ में। जब दुष्यंत शकुंतला से मिला था तो कण्व कहाँ पर गए थे? सोमतीर्थ में। राजा भवतु, अच्छी बात है, तामेव द्रक्ष्यामि, तो मैं उससे ही मिल लूंगा अर्थात शकुंतला से ही मिल लूंगा। सा खलु विदित भक्ति माम महर्षेः कथयिष्यति, वह निश्चय ही कण्व के प्रति मेरी भक्ति जानकर महर्षि को बता देगी। वैखानस साधयामस्तावत, तो हम लोग चलते हैं। इति सशिष्यो निष्क्रांतः, यह कहकर शिष्य के साथ चला जाता है वैखानस। राजा राजा सूत अर्थात सारथी से कहता है, चोदयास्वान, घोड़ों को हाँकिए। पुण्याश्रम दर्शनेन तावद आत्मानं पुनीमहे, पवित्र आश्रम के देखने से अपने को पवित्र करें। सूतः यदाज्ञापयति आयुष्मान, जैसी आयुष्मान की आज्ञा, इति भूयो रथ वेगम निरूपयति, फिर रथ को वेग से हाँकता है सारथी। राजा जैसे ही रथ चलने लगता है तो राजा समन्तात् अवलोक्य चारों ओर देखकर सूत अर्थात सारथी अकथितोपि ज्ञायत एव यथा अयम आश्रमाभोगस्तपोवनस्य इति, बिना कहे ज्ञा कहे हुए ज्ञात होता है कि यह तपोवन के आश्रम की सीमा है, अर्थात यह तपोवन जैसा दिखाई दे रहा है, यह तपोवन की सीमा है, ऐसा यहाँ पर बिना कहे हुए ही ज्ञात हो रहा है। तो सूतः अर्थात सारथी कहता है, कथमियु, कैसे ज्ञात हो रहा है कि यह तपोवन है? तो राजा उसको बताते हैं कि न पश्यति भवान इह ही, क्या आप देख नहीं रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर अब राजा अपनी बात को श्लोक के माध्यम से यहाँ पर कहेगा, वो हम देखते हैं। निवाराह शुकघर शुकगर्भ कोटर मुख भ्रष्टा तरुणाम अधः प्रस्निग्धाः क्वचिद इंगुदी फल भिदः सुच्यन्त एवोपलाः विश्वासोपगमाद अभिन्न गतयः शब्दं सहन्ते मृगा स्तोयधारपताश्च वल्कल शिखा निस्यंद रेखांकिताः। यहाँ पर राजा अपने सारथी से कह रहा है कि यहाँ समीप में ही आश्रम है, क्योंकि अब इसमें यहाँ पर हम देखते हैं तरुणाम अधः अर्थात वृक्षों के नीचे, शुक अर्थात तोतो, गर्भ उनके रहने के स्थान कोटर, सुख गर्भ कोटर अर्थात तोतों के निवास स्थान कोटरों के मुख यानी अग्रभाग से भ्रष्टा अर्थात गिरे हुए, निवाराह अर्थात तृणधान्य पड़े हैं। राजा अपने सारथी से कह रहा है कि यहाँ पर समीप में ही आश्रम है, क्योंकि यहाँ पर यहाँ वृक्षों के नीचे तोतों के निवास स्थान कोटरों के जो अग्रभाग है उससे गिरे हुए तृणधान्य पड़े हैं। और भी क्वचित कहीं पर इंगुदी फल भिदः, कहीं पर इंगुदी के फलों के भिद यानी तोड़ने वाले उपलाह यानी पत्थर कैसे हैं जो प्रस्निग्धाह चिकने पत्थर सुचंत एव अर्थात दिखाई दे रहे हैं। इंगुदी जो वृक्ष होता है वो आश्रमों में पाया जाता है, आश्रमों में रहने आश्रम में पाया जाता है। तो वहाँ पर राजा को इंगुदी फल तोड़ने वाले इस तोड़ने वाले जो पत्थर है वो चिकने हो जाते हैं। पत्थर से मारकर जो इंगुदी फल है वो पत्थर वृक्षों पर ऊपर आता है। उससे जो ऋषि मुनि होते हैं वो अपने कपड़े धोते हैं, वो उनके नहाने में काम आता है इंगुदी फल। और भी कई तरह का उसका उपयोग होता है। तो उस इंगुदी फल को पत्थर को फेंक कर तोड़ा जाता है तो वहाँ पर चिकने पत्थर पड़े हैं जो इंगुदी फल को तोड़ने के कारण चिकने हो गए। तो इस प्रकार यहाँ पर राजा कह रहा है कि क्वचित कहीं पर इंगुदी फल भिदः अर्थात इंगुदी फलों के तोड़ने वाले उपलाह, प्रस्निग्धाह उपलाह अर्थात चिकने पत्थर सुचंत अर्थात दिखाई दे रहे हैं। विश्वासोपगमात अर्थात विश्वास हो जाने के कारण अभिन्न गतयः अर्थात अपनी चाल को न बदलने वाले मृगाह अर्थात हिरण शब्दम सहनते अर्थात रथ ध्वनि के शब्द को भी सह लेते हैं, घबराकर भागते नहीं हैं। यहाँ पर जो आश्रम में रहने वाले हिरण हैं उनको यह विश्वास रहता है कि हमें कोई हानि नहीं पहुंचा सकता है, इसलिए वे आश्रम के आसपास निश्चिंत होकर चरते रहते हैं। राजा यहाँ पर उन्हें देखकर कहता है कि इसी विश्वास के कारण ये आश्रम के मृग अर्थात हिरण मेरे रथ की आवाज़ सुनकर भी अपनी पूर्ववत चाल से ही चल रहे हैं। ये उस शब्दम सहनते, उस शब्द को, रथ के शब्द को सह रहे हैं और उसी गति से वहां पर चल रहे हैं, अपनी गति को अभिन्न गति अर्थात बदल नहीं रहे हैं। तोयधार पथाश्च, तोयधार पथाश्च अर्थात जलाशयों के मार्ग। वल्कल शिखा निस्यंद रेखांकिता अर्थात मुनियों के वल्कल शिखा अर्थात वल्कलों के शिखा अर्थात छोरों से निस्यंद अर्थात गिरने वाले जल की रेखांकिता, जल की रेखाओं से चिन्हित हो रहे हैं। जो आश्रम में रहने वाले ऋषि होते हैं वो अपने पास में स्थित तालाबों में स्नान करते हैं तथा गीले वल्कल वस्त्रों को लिए हुए अपनी अपनी कुटिया में लौटते हैं। उन गीले वल्कल वस्त्रों से जल की बूंदें टपकती रहती है तथा संपूर्ण मार्ग जो रास्ता होता है जलाशय से लेकर उनकी कुटियों तक का, उसमें एक रेखा से खिंच जाती नीचे जमीन पर। इन सब लक्षणों से यह स्पष्ट हो रहा है कि आश्रम समीप ही है। इस प्रकार यहाँ पर राजा ने सारथी को बात बताई है।
इस पद्य में महाकवि कालिदास ने आश्रम का बड़ा स्वाभाविक वर्णन किया है, इसलिए यहाँ पर स्वभावोक्ति अलंकार है। स्वभावोक्ति अलंकार का लक्षण है स्वभावोक्ति रसौ चारु यथावत वस्तु वर्णनम। इसी प्रकार से इस श्लोक में या पद्य में शार्दूल विक्रीडितम छंद है, जिसमें सत्रह वर्ण होते हैं, जिसमें उन्नीस वर्ण होते हैं। इसमें बारह और सात पर यति होती है, अर्थात एक बार रुकना होता है। इसका लक्षण है सूर्यार्श्वैर्मसजस्तताः सगुरवः शार्दूल विक्रीडितम। आगे देखते हैं। सूत अर्थात सारथी, सूत सर्वम उपपन्नम, यह सब ठीक है। राजा स्तोकम अंतरम गत्वा, कुछ दूर जाकर, तपोवन निवासिनाम उपरोधो मा भूत, तपोवन वासियों को अर्थात आ, हमारे इस प्रकार पहुंच जाने से तपोवन वासियों को उपरोधो अर्थात पीड़ा मा भूत न हो। एतावत्तेव रथम स्थापय, अतः बस यहीं पर अर्थात इतनी ही दूरी पर रथ को रोक दो। यावद अवतरामी, मैं यहीं उतर जाता हूँ। सूतः अर्थात सारथी, धृताः प्रगृह्याः, प्रगृहाः अर्थात घोड़ों, प्रगृहा बोलते हैं घोड़ों की लगाम को, उसको धृता मैंने खींच ली है। अवतरत्वायुष्मान, आयुष्मान आप उतरे। राजा अवतीर्य उतरकर, सूत अर्थात सारथी, विनीत वेशेण प्रवेष्टव्यानि तपोवनानि नाम, तपोवनों में विनम्र वेश में प्रवेश करना चाहिए। इदम तावत गृह्यताम, अतः तब तक, तावत यानी तब तक गृह्यताम अर्थात यह सब ले लो। क्या ले लो? इति सुतस्य आभरणानि, इति सुतस्य आभरणानि, इस प्रकार धनुश्च उपनी, उपनीय अर्पयति, इस प्रकार अपने आभरणानि अर्थात आभूषणों को और धनु अर्थात धनुष को उपनीय अर्थात उतार कर सुतस्य अर्पयति, सुत अर्थात सारथी को दे देता है। सूत सारथी यावत आश्रम वासिनः प्रत्यक प्रत्यवेक्ष्य अवेक्ष्य अहम उपावर्ते, जब तक मैं आश्रम वासियों के दर्शन कर उपावर्ते अर्थात लौटता हूँ, तावत तब तक आर्ध पृष्ठाः क्रियंताम वाजिन अर्थात घोड़ों की आर्ध पृष्ठाः क्रियंताम, आर्ध यानी गीली, पृष्ठ यानी पीठ करो, तब तक घोड़ों की पीठ गीली करो अर्थात उन्हें विश्राम करा लो। सूतः सारथी तथा बहुत अच्छा इति निष्क्रांतः ऐसा कहकर चला जाता है। राजा परिक्रम्य अवलोक्य च घूमकर और आसपास देखकर इदम आश्रम द्वारम यह आश्रम का प्रवेश द्वार है। यावत प्रवे प्रविशामि तो प्रवेश करता हूँ, प्रविश्य प्रवेश करके निमित्तम सूचयन शुभ शकुन सूचित करता हुआ। शांतम इदम आश्रम पदम स्फुरति च बाहु कुतः फलम इह अस्य अथवा भवितव्यानां द्वाराणि भवन्ति सर्वत्र। आश्रम के पास पहुंचकर और अपनी दक्षिण भुजा का स्मरण देकर राजा मन में कहता है। जब राजा आश्रम के पास पहुंचता है अपने सारथी को लौटाकर, तो उसकी दक्षिण दक्षिण भुजा अर्थात दाई भुजा फड़कने लगती है। तो राजा मन में कहता है, जब दाई दाहिनी भुजा फड़कती है तो शास्त्रों में कहा गया है कि यह किसी महनीय वस्तु की प्राप्ति की द्योतक होती है, अर्थात दक्षिण बाहु का फड़कना सुंदर स्त्री आदि की प्राप्ति का सूचक होता है। तो राजा सोचता है कि यह यहाँ पर कैसे संभव है। तो देखते हैं पद्य में राजा कहता है, शांतम इदम आश्रम पदम, यह आश्रम का स्थान शांतम अर्थात शांत है, अर्थात यहाँ पर शांत रस में निमग्न मुनिजन निवास करते हैं, यहाँ पर श्रृंगारियों का क्या काम। एक बार फिर से देखते हैं इसको। शांतम इदम आश्रम पदम, इदम आश्रम पदम अर्थात यह आश्रम स्थान शांतम शांत रस से युक्त है। यहाँ पर शांत रस प्रधान जो मुनिजन है वो निवास करते हैं, यहाँ पर श्रृंगारी व्यक्तियों का कोई काम नहीं है। स्फुरति च बाहु और आ, मेरी भुजा स्फुरति यानी फड़क रही है, फड़कती है। कुतः फलम इह, इह यानी यहाँ पर, अस्य यानी इसका, फलम यानी फल, कुतः यानी कहाँ पर है, यहाँ इसका फल कहाँ अर्थात कहाँ से मिल सकता है।
फिर राजा मन में सोचता है, अथवा या फिर भवितव्यानाम द्वाराणि, अर्थात अवश्यंभावी कार्यों के उपाय भवन्ति सर्वत्र, अर्थात सर्वत्र ही होते हैं। अर्थात जो होनहार बात होती है वह सर्वत्र ही हो ही जाती है, अर्थात होनहार के लिए सर्वत्र द्वार हो जाते हैं, अर्थात जो घटना होनी होती है वह हो करके ही रहती है। इस प्रकार यहाँ पर राजा ऊहापोह में है। एक बार इसकी थोड़ी सी व्याख्या देख लेते हैं। यहाँ पर शांतम इदम आश्रम पदम स्फुरति च बाहु कुतः फलम इह अस्य, अर्थात यह जो आश्रम है यह शांतरस प्रधान मुनिजनियों मुनिजनों का निवास है। यहाँ पर श्रृंगारियों का क्या काम, अर्थात मुनि आश्रमों में संभावना भी नहीं है श्रृंगार की। फिर भी यदि राजा की दाहिनी भुजा फड़कती है तो यह जो दाहिनी भुजा है वह उसका फड़कना सुंदर स्त्री की प्राप्ति का सूचक होता है, जैसा कि हमारे शकुन शास्त्रों में कहा भी गया है, वामे तर भुज स्पंदो वर स्त्री लाभदायक, अर्थात दाहिनी भुजा का फड़कना स्त्री लाभ का सूचक होता है। तो दुष्यंत सोचता है कि ऐसे तपोवन में मुझे नायिका आलिंगन कैसे मिल सकता है, परंतु मुझ जैसे व्यक्ति के लिए तो इसकी भी संभावना नहीं हो सकती, क्योंकि न तो मैं यहाँ पर वो सोचता है कि मैं तपस्वी भी नहीं हूँ और मैं पर स्त्री की आकांक्षा से भी यहाँ पर नहीं आया हूँ। तो वह सोचता है कि ये कैसे संभव है, ऐसा दाहिनी भुजा का फड़कना क्यों हो रहा है। इस प्रकार वह ऊहापोह में वहाँ पर तर्क वितर्क करता हुआ सोचता रहता है और अंत में जो दो लाइनें यहाँ पर आई है ये इस निश्चय पर पहुँचता है। प्रथम दो पंक्तियों में तो वह अलग बात सोचता है और नीचे की जो दो पंक्तियां उसमें इस निश्चय पर पहुंचता है। क्या पहुंचता है? अथवा भवितव्यानाम द्वाराणि भवन्ति सर्वत्र। वह सोचता है कि जो होनहार जो घटना होती है, अर्थात जो घटना होनी है वह होकर ही रहती है। इस प्रकार से वो यहाँ पर सोचता है कि जो अवश्य होने वाली बात है उसके लिए सर्वत्र द्वार खुल ही जाते हैं। अर्थात वह निश्चय इस निश्चय पर पहुंचता है कि अगर मुझे स्त्री लाभ होना ही है तो वह सर्वत्र हो सकता है, चाहे वह शांत आश्रम हो चाहे नगर हो, होनहार बात टलती नहीं है, वह होकर ही रहती है। होनी हमेशा बलवान होती है, ऐसा कहा भी गया है। इस प्रकार यहाँ पर इसका अर्थ स्पष्ट हुआ। इस पद्य में यहाँ पर अर्थांतन्यास है, अर्थांतन्यास अलंकार है क्योंकि यहाँ पर सामान्य से विशेष का समर्थन किया गया है। और यहाँ पर आर्या छंद भी है। आर्या छंद की विशेषता हमने पिछले उसमें देखी थी। यस्याः प्रथमे पादस द्वा, प्रा, पादे द्वादश मात्रास तथा तृतीयपि पहले और तृतीय चरण में बारह बारह मात्राएं होती है और द्वितीय चरण में अष्टादश द्वितीय अठारह मात्राएं होती है। चतुर्थ के पंचदश आर्या और चतुर्थ चरण में पंद्रह मात्राएं होती है, वह आर्या छंद होता है। इस प्रकार से आज का हमारा यह टॉपिक पूरा हुआ। आगे अगले वीडियो में देखेंगे।